आशिक को पाने के लिए मोबाइल टावर पर चढ़ी एक युवती। आपने शोले फिल्म तो देखी होगी। फिल्म में धर्मेंद्र अपनी महबूबा बसंती को पाने के लिए पानी की टंकी पर चढ़ जाता है और अपने प्यार को पाने के लिए कूदकर मरने की धमकी देता है। जहाँ मौसी के समझाने पर बसंती को बुलाया जाता है, तब जाकर धर्मेंद्र टंकी से नीचे उतरता है। ठीक ऐसा ही वाकया धौलपुर जिले के सदर थाना इलाके के गाँव तोर में घटित हुआ, जहाँ एक दीवानी युवती अपने आशिक को पाने के लिए मोबाइल टावर पर चढ़ गई और आत्महत्या करने की धमकी देने लगी। घटना को देख ग्रामीणों की भीड़ मौके पर जमा हो गई। लड़की ने ग्रामीणों से कहा कि जब तक मेरी शादी मेरे आशिक से कराने का वादा नहीं करोगे तब तक टावर से नहीं उतरूँगी और आत्महत्या कर लूँगी। पूरा मामला यूँ घटित हुआ कि सैपऊ थाना इलाके की रहने वाली 20 वर्षीय युवती सदर थाना इलाके के युवक से प्यार करती थी। बता बताया जा रहा है कि लड़की की लंबे समय से युवक से मुलाकात और साथ में मिलते थे। दोनों में लंबे समय से प्रेम प्रसंग चल रहा था। लड़की ने लड़के से शादी की इच्छा जाहिर की तो लड़का अपने वादे से मुकर गया और शादी की मना कर दी, जिससे लड़की बौखला गई। आज शनिवार की देर शाम आशिक के गाँव पहुंचकर मोबाइल टावर पर चढ़ गई। लड़की को टावर पर चढ़ता देख ग्रामीणों की मौके पर भीड़ जमा हो गई। ग्रामीणों ने लड़की को टावर से नीचे उतारने का प्रयास भी किया, लेकिन लड़की ने आशिक से शादी करने की बात कहकर मना कर दी। मामले को बढ़ता देख ग्रामीणों ने सदर थाना पुलिस को घटना से अवगत कराया, लेकिन पुलिस मौके पर पहुँच गई और ग्रामीणों के साथ लड़की को समझाइश करने लगी, लेकिन लड़की ने मना कर दिया। कहने लगी, जब तक मेरी शादी मेरे आशिक से नहीं होगी मैं मर जाऊँगी। लड़की का रौद्र रूप देख पुलिस के भी हाथ पैर फूल गए। पुलिस ने युवती के आशिक को मौके पर बुलाया और शादी का आश्वासन देकर करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद लड़की को मोबाइल टावर से नीचे उतारा गया। पुलिस लड़की और युवक को सदर थाने पूछताछ के लिए ले गई है।
हाँ कंट्रोल रूम से सूचना प्राप्त हुई थी कि एक लड़की टावर पे चढ़ गई तो पुलिस और प्रशासन ने समझाइश पूर्वक उनको उतार लिया और <clears throat> उनके घर वालों को बुला करके और <clears throat> उनको लड़का लड़की को संभलाने की कार्रवाई की जाए।
धौलपुर जिले के मनिया थाना इलाके के गाँव बाल गोविंद का पुरा में 22 वर्षीय युवक ने पारिवारिक कलह से तंग होकर पंखे की कुंडी से फांसी लगा ली। परिजन नाजुक हालत में जिला अस्पताल लेकर आए, जहाँ चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। जाँच अधिकारी संतोष कुमार ने बताया कि थाना इलाके के गाँव बाल गोविंद का पुरा में 22 वर्षीय युवक राजकुमार पुत्र अशोक ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। मामले में मृतका के पिता ने आत्महत्या करने की तहरीर दी है। पुलिस ने मृतक का शव कब्जे में लेकर जिला अस्पताल की मोर्चरी में पोस्टमार्टम कराकर सब परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। पुलिस ने बताया कि मामला प्रथम दृष्टया सुसाइड का प्रतीत हो रहा है। पुलिस ने मामले में मर्ग दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है।
आज दिनांक पंद्रह बारह सोलह को अठारह को थाने पर सूचना मिली कि एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई है जिला अस्पताल धौलपुर में। यहाँ पर आया, इसका नाम मृतक का नाम राजकुमार सनोफ अशोक, जाति कोली, उम्र बाईस साल, निवासी बाल गोविंद का पुरा, थाना मनिया का है, जिसका पंचायतनामा वो पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा चुकी है और उसके पिता की तरफ से खुद फांसी लगाने की तहरीर दी गई है, जिसकी कानूनी कार्रवाई जारी है।
धौलपुर जिले के कंचनपुर थाना इलाके के गाँव पंजीपुरा में 24 वर्षीय विवाहिता का फांसी लगाकर हत्या करने का मामला सामने आया है। मृतका का अंतिम संस्कार कर ससुराली जन घर से फरार हो गए। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर घटना से संबंधित साक्ष्य जुटाए हैं। मामले में मृतका सोनिया के पिता अमित सिंह निवासी भमरौली अहीर आगरा ने बताया कि उसने अपनी पुत्री की शादी 2012 में हैसियत के मुताबिक दान दहेज देकर की थी, लेकिन शादी के कुछ दिन बाद ही ससुराली जन सोनिया को मारपीट कर परेशान करने लगे। ससुराली जन बाइक और नकदी का दबाव लगातार बनाते रहे, जिसे लेकर पंच पटेलों को साथ लेकर पंचायत हुई, लेकिन ससुराली जन नहीं माने और उसकी फांसी लगाकर हत्या कर दी। सबका अंतिम संस्कार कर ससुराली जन घर से फरार हो गए हैं। मृतका छह माह की गर्भवती भी बताई जा रही है। मामले में थाना प्रभारी सुमन कुमार चौधरी ने बताया कि घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुँच गई थी, लेकिन परिजन फरार थे और घर से ताला लटका हुआ था। मृतका का अंतिम संस्कार भी करा दिया है। पुलिस ने घटनास्थल से साक्ष्य जुटाए हैं। मामले में गहनता से जाँच शुरू की जा रही है। जैसे तहरीर पीहर पक्ष द्वारा दी जाएगी, उसी मुताबिक कार्रवाई को अंजाम दिया जाएगा।
साथ क्या हुआ है?
दो हज़ार दो हज़ार बारह थी मैंने शादी करी। पाँच साल के बाद मैंने विदा करी। विदा करने के बाद जो मुझ बनो विदा में खर्चा करो तीस चालीस हज़ार रुपया। बाकी बाद में लड़की घर आएगी। लड़की ने चार दिन घर ना रखी। बार बार मेरे घर करते रहे। मैंने कही भाई मेरे यहाँ जीवन तो कटेगा नहीं जाको। मैंने की मैं कहते ऐसा है कि दूसरी जगह जा जाती तो यहाँ छोड़ के दूसरी जगह कर दूँ। इतना पैसा को बस मगर जाने कोई एलर्जी नहीं करी नहीं तो कोई समाज नहीं करी।
अब उसकी हत्या हुई है या उसका क्या हुआ है उसकी मौत?
हैं? अब आगे हत्या हुई है।
कैसे हुई है?
ये फांसी लगाई है।
फिर उसके बाद क्या हुआ?
फांसी लगाने के बाद मुझे क्या मालूम तो जला दी उन्होंने। मुझे मालूम नहीं है, मेरा सूचना नहीं करी है मेरे पे। गर्भवती छः महीना की।
कंचनपुर थाना इलाका क्षेत्र के गाँव पंजीपुरा में सूचना मिली थी कि एक विवाहिता की संदिग्ध परिस्थितियों में मृत्यु हो गई है, जिसका ससुराल जनों द्वारा अंतिम संस्कार कर दिया गया है। पुलिस जब मौके पहुँची थी तो वहाँ पे घर पर कोई नहीं मिला। ससुराल जन सभी फरार हैं। शमशान घाट में जाकर देखा तो उसका अंतिम संस्कार किया जा चुका था। पूर्ण रूप से जो शव था वो जल चुका था, जिसकी फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी पुलिस द्वारा की गई है। मामला संदिग्ध है। अभी जैसे ही लड़की के पक्ष के परिजन आएँगे, जो रिपोर्ट देंगे उसके आधार पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
धौलपुर जिले के कंचनपुर थाना इलाके के गाँव गुर्जरा कला में बीती रात करीब एक दर्जन हथियारबंद बदमाश सड़क निर्माण करा रहे मैसर्स कुरबान फर्म के कर्मचारियों की मारपीट कर दो ट्रैक्टरों को लूटकर ले गए। घटना से इलाके में दहशत बनी हुई है। पुलिस ने रात भर बदमाशों की धरपकड़ भी की, लेकिन बदमाश हाथ में नहीं आ सके। इलाके में लगातार हो रही लूट, चोरी और नकबजनी की घटनाओं से आमजन में पुलिस की कार्यशैली को लेकर आक्रोश व्याप्त है। जानकारी के मुताबिक गाँव गुर्जरापुरा में महुआ खेड़ा तक मैसर्स कुरबान फर्म द्वारा सड़क का निर्माण कार्य किया जा रहा था। रात को कंपनी के कर्मचारी टेंट लगाकर गुजरा कला गाँव के पास सो रहे थे। रात करीब 12 बजे एक दर्जन के आसपास हथियारबंद बदमाश पहुँच गए, जहाँ कर्मचारियों और लेबर से मारपीट की। मारपीट कर बदमाश दो ट्रैक्टरों को लूटकर फरार हो गए। घटना की सूचना कंपनी के कर्मचारियों ने कंचनपुर थाना पुलिस को दी। पुलिस ने रात में नाकाबंदी कराकर बदमाशों की तलाश भी की, लेकिन बदमाश पुलिस के हाथ नहीं लगे। कंचनपुर थाना प्रभारी सुमन कुमार ने बताया कि सड़क निर्माण करा रही फर्म ने अभी तक मामला दर्ज नहीं कराया है। पुलिस द्वारा टीम गठित कर बदमाशों की तलाश की जा रही है।
सर। गुजरपुरा से महुआ खेड़ा के लिए एक लिंक रोड का निर्माण किया जा रहा है, जिसपे कुर्बान खान मैसर्स ठेकेदार हैं, जिसको पीडब्ल्यू द्वारा ठेका दिया गया है। उनके काम करने के लिए ट्रैक्टर वगैरह जो भी इनके सामान था वो वहाँ पे एक कोल्ड स्टोर है जिसका निर्माण चला था, वहाँ पे इन लोगों ने एक कैंप बना रखा है। कल रात को अज्ञात बदमाशों द्वारा वहाँ पे आकर के और इनके दो ट्रैक्टर को ले गए हैं। इस बारे में अभी तक कोई तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। जैसी भी कोई रिपोर्ट प्राप्त होगी कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
धौलपुर जिले के सैपऊ ब्लॉक कांग्रेस कमेटी कार्यालय पर आज कांग्रेसियों ने अशोक गहलोत के मुख्यमंत्री और सचिन पायलट के उप मुख्यमंत्री बनाए जाने पर खुशी जाहिर की। कांग्रेसियों ने एक दूसरे को बधाई देकर कार्यकर्ताओं को मिठाई खिलाकर हर्ष व्यक्त किया। ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष विनीत शर्मा ने कहा कि पिछले पाँच वर्ष के भाजपा के कुशासन और नाकामियों की जीत है। कांग्रेस पार्टी शुरू से ही आमजन, व्यापारी, गरीब और हर धर्म की पार्टी।
अस्पताल में भर्ती कराया है। पुलिस ने ट्रैक्टर-ट्राली को जब्त कर चालक की तलाश शुरू कर दी है। धौलपुर जिले के राजाखेड़ा कस्बे में रविवार को स्थानीय जैन धर्मशाला में स्वर्गीय श्रीमती भगवान देवी जैन की पुण्यतिथि में सीए कमलेश जैन व नायक परिवार द्वारा निःशुल्क स्वास्थ्य जांच के साथ नेत्र एवं दंत चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जाएगा, जिसमें नेत्र और दंत चिकित्सा व शिशु रोग के इलाज के साथ हृदय कैंसर, न्यूरोलॉजी, हड्डी रोग से संबंधित बीमारियों के इलाज हेतु निःशुल्क सलाह दी जाएगी। शिविर में निःशुल्क blood test, blood pressure, ECG, x-ray, चश्मे की जांच, मोतियाबिंद के ऑपरेशन की सुविधा व निःशुल्क दवा का वितरण किया जाएगा।